हाय गाइस, नमस्कार, आपका स्वागत है इस नए वीडियो में। आज का जो वीडियो है बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आपको इस वीडियो में जानने वाले हैं कि कैसे हम किसी पैकेज को, मतलब जब भी हम कोई ऐप खरीदते हैं, उसका Source Code खरीदते हैं, तो उसमें package name कैसे चेंज करते हैं। देखिए, हमारे इंटरनेट पर अभी जो ज़माना आ गया है, इंटरनेट पर बहुत सारे Source Code मिलते हैं, तो उसमें हम लोग खरीद तो लेते हैं, उसको उसको हम लोग package name change नहीं कर पाते हैं। तो उसको कैसे चेंज करते हैं, क्या अपने मनचाहा package name रखते हैं, और आज की जो वीडियो है कौन सी package name को मैं चेंज करने वाला हूँ, कैसे उसका प्रोसेस है, क्या उसमें करना पड़ता है, टोटली चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ। तो हाय गाइस, नमस्कार, मेरा नाम नीलकंठ पवन, आप देख रहे हैं click2code यूट्यूब चैनल। अगर आपको इस तरह का वीडियो अच्छा लगता है, अगर आप एंड्रॉयड ऐप बनाना चाहते हैं या फिर सीखना चाहते हैं, तो आप हमारे इस वीडियो को कंटिन्यू देखें और सीखिए कि कैसे इस वीडियो में एक प्रोजेक्ट में package name कैसे चेंज करते हैं और कैसे उसको चेंज करके हम प्ले स्टोर पर पब्लिश कर सकते हैं। क्योंकि ज़रूरी है, जब भी हम कोई भी ऐप प्ले स्टोर पर पब्लिश करते हैं तो उसमें सबसे पहले हमको package name डिफरेंट रखना पड़ता है ताकि कोई भी दूसरा ऐप का package name नहीं मिले। तो इसलिए चलिए डायरेक्ट मोबाइल कंप्यूटर का स्क्रीन पर और चेक करते हैं अपना प्रोजेक्ट में कि कैसे हम लोग चेंज करते हैं। उससे पहले अगर आप अभी तक हमारा प्रोजेक्ट को डाउनलोड नहीं किया है तो नीचे दिए गए लिंक में डिस्क्रिप्शन में जाकर क्लिक करके आप पहले डाउनलोड कीजिए, ताकि इस वीडियो को आपको देखने में और चेंज करने में, समझने में, सीखने में बहुत आसानी होगा और आप इजीली ही नया कोड, मतलब कि 2023 का कोड के अनुसार से आप प्ले स्टोर पर ऐप को पब्लिश कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक पर और अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो चलिए डायरेक्ट चलते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पर।
तो देखिए, सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, android studio का जो प्रोजेक्ट है उसको ओपन करेंगे। तो देखिए आपके सामने यहाँ जो android studio का जो प्रोजेक्ट है यहाँ रन करेगा। ये देखिए हमारा जो है android studio डॉल्फिन वर्जन का है, वो यहाँ ओपन हो गया। अब इसके अंदर जो हमारा प्रोजेक्ट है, जो प्रोजेक्ट आपको मैं बता रहा हूँ वो प्रोजेक्ट हमारे इस वीडियो के नीचे दिया हुआ लिंक, वहाँ से क्लिक करके आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद ही इस वीडियो को आप फॉलो कर सकते हैं ताकि आपको समझ में आए। अगर आपके पास दूसरा प्रोजेक्ट है तो उस प्रोजेक्ट को भी इस वीडियो के माध्यम से, इस प्रोसेस से आप इसको यूज़ कर सकते हैं और नाम बदल सकते हैं। तो देखिए ये हमारा रहा पीएम आवास योजना जो है हमारा प्रोजेक्ट, उस पर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद देखिए कुछ टाइम लेता है। इसके लिए आपको सबसे पहले अपना मोबाइल, अपना मोबाइल से अपने कंप्यूटर में इंटरनेट को कनेक्ट करके रखें। जैसे ही आपकी फैसिलिटी हो उस तरह का आप इंटरनेट, लेकिन कंपलसरी है कि उसमें इंटरनेट ज़रूरी है। इंटरनेट नहीं होगा तो ये वर्क नहीं करेगा, क्योंकि कुछ फाइल एरर आएगा और उससे आपको ही परेशानी बढ़ेगी। तो मेरा यही सजेशन रहेगा कि इंटरनेट पहले आप कनेक्ट कर लीजिए, उसके बाद ही इस प्रोजेक्ट को आप अपने कंप्यूटर में ओपन कीजिएगा, ताकि आपको कोई तरह का असुविधा ना हो और प्रॉपर आपका जो प्रोजेक्ट है वर्क करे और क्लियरली आपका शो करे।
तो देखिए यहाँ कम्प्लीटली हमारा जो प्रोजेक्ट है ओपन हो गया। अब हमको चलना है स्पेशली इस, इसमें नाम चेंज करना है। तो नाम चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा सबसे पहले आपको, देखिए जब हम नाम चेंज करते हैं उसके लिए देखिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग में, और यहाँ ट्री अपीयरेंस में यहाँ देखिए दिया हुआ है कम्पैक्ट मिडिल पैकेज। देखिए जनरली किसी के अगर आप भी इस सॉफ्टवेयर को ओपन किए हुए हैं android studio को, तो यहाँ आपको टिक लगा रहेगा और आपका जो पैकेज है इस तरह का मिलेगा। लेकिन जब हमको नाम चेंज करना रहता है तो पहले यहाँ जाते हैं सेटिंग में, ट्री अपीयरेंस में जाएंगे और यहाँ जो कम्पैक्ट मिडिल पैकेज है इसको अनटिक कर लेंगे, ताकि जो हमारा जो पैकेज है वो डिवाइड हो जाए। देखिए डिवाइड हो गया। अभी कॉम, Click2CODE और पीएम आवास योजना। अगर हमको, अगर आप नोटिस नहीं किए हैं तो आपको मैं दोबारा दिखा रहा हूँ। सेटिंग में जाएंगे, ट्री अपीयरेंस में, और इसको जब क्लिक करेंगे तो देखिए ये पैकेज जो तीनों एक साथ जुड़ जाता है। हमको सिर्फ बदलना है इसका Click2CODE। पीएम आवास योजना मेरा रहेगा नाम सेम टू रहेगा, सिर्फ हमको Click2CODE बताना है, तो उसको हमको चेंज करना है। तो उसके लिए जाएंगे सेटिंग में, ट्री अपीयरेंस में, और कम्पैक्ट मिडिल पैकेज को अनटिक कर देंगे, ताकि देखिए यहाँ पैकेज जो हो हो जाए डिवाइड। देखिए डिवाइड हो गया। अब चलते हैं Click2CODE पर राइट क्लिक करेंगे, चलेंगे रिफ्लेक्टर पर और यहाँ रीनेम पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ आपके पास आएगा तीन option, in all project, in current module, in current source root. तो हमको पूरा प्रोजेक्ट में इस पैकेज को चेंज करना है, तो इसके लिए डायरेक्ट क्लिक करेंगे इन ऑल प्रोजेक्ट, और यहाँ नाम हमको बदलना है। आपको जो भी नाम लिखना है, मैं नाम लिखता हूँ आपके लिए नीलकंठ पवन, और इसको रिफ्रैक्टर पर देखिए जो आप नाम लिखते हैं यहाँ से डायरेक्टली कंट्रोल ऑल ए दबा के और उसको कॉपी कर लीजिए, ताकि और जगह जो हम इस नेम को रिप्लेस करेंगे तो हमको वहाँ लिखने की ज़रूरत ना पड़े, ऑटोमेटिक सिर्फ कॉपी एंड पेस्ट करेंगे। तो रिफ्रैक्टर पर क्लिक किया और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ कुछ टाइम लेगा। यहाँ बता रहा है कि आपका चालीस फाइल है इतना में, और देखिए नीचे दिया आ गया ऑप्शन डू रिफ्रैक्टर और कैंसिल। हमको इस पैकेज को बदलना है, तो यहाँ लिखें, यहाँ क्लिक करेंगे हम लोग डू रिफ्रैक्टर। तो देखिए जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे हमारा जो पैकेज है वो कन्वर्ट नाम को जो है चेंज होना शुरू हो जाएगा। और इंटरनेट कनेक्शन कंपलसरी है, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि इंटरनेट कनेक्शन कंपलसरी है। देखिए इतना हो गया। अब इतना आप देख लीजिए कि बगल में यहाँ आपको लेफ्ट साइड में यहाँ देखिए यहाँ दिख रहा है नीलकंठ पवन, यहाँ नाम देखिए चेंज होकर आ गया। लेकिन हमारे जो जो बिल्ड ग्रेडल है यहाँ चेंज नहीं हुआ। तो यहाँ इसके लिए आपको डायरेक्ट डबल क्लिक करना है, जो भी हमने कॉपी किया उसको पेस्ट करना है और दोबारा यहाँ हमको पेस्ट करना है। इतना करने के बाद यहाँ आपका सिंक का सिस्टम आएगा, सिंक का सिस्टम आएगा, क्योंकि ये मेरा सिंक मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, इसलिए यहाँ मेरा इसको कैच फाइल कवर कर रहा है। आपका यहाँ सिंक मोड आएगा, उसको आप सिंक करके आप डायरेक्टली क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको जाना है बिल्ड पर।
अपने प्रोजेक्ट को क्लीन करना है। तो यहाँ क्लिक करेंगे क्लीन प्रोजेक्ट। उसके बाद हम लोग कुछ टाइम प्रतीक्षा करेंगे और प्रतीक्षा करने के बाद दोबारा देखिए यहाँ हमारा जो बिल्ड गर्डल है वो रन कर गया। जब तक हमारा ये प्रोजेक्ट रन नहीं होता तब तक हम लोग वेट करेंगे, क्योंकि हमको इसको दोबारा इसको कम्प्लीटली रन करने के लिए सबसे पहले इसको क्लीन करना पड़ता है और क्लीन करने के बाद हमको इसमें रिबिल्ड करना पड़ता है। लेकिन क्लीन से काम चल जाता है तो आपको रिबिल्ड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो जब तक हमारा जो जो प्रोजेक्ट है कम्प्लीटली क्लीन नहीं होता है तब तक हम लोग वेट करेंगे ताकि क्लियर और कट सटीक हो जाए। अब देखिए हमारा जो प्रोजेक्ट है यहाँ कम्प्लीटली क्लीन हो गया है। अब क्या करते हैं हम लोग इसको रन पर क्लिक करते हैं। तो रन पर क्लिक करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले अपना जो मेरा मोबाइल का जो स्क्रीन है वो कनेक्ट कर लेता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखा सकूँ। देखिए ये आ गया है। अब ये हमारा जो है यहाँ रहेगा दाहिने साइड में, और अभी देखिए यहाँ मैं क्लिक करता हूँ रन पर। रन पर क्लिक किया, हमारा जो मोबाइल का स्क्रीन जो आपके सामने दिख रहा है अभी क्लियर, तो यहाँ फिर से ले आता हूँ। देखिए यहाँ दिख रहा है। अब ये ऑटोमेटिक रन करेगा। और देखते हैं यहाँ देखिए नीचे में आपको इस स्क्रीन के नीचे में यहाँ दिख रहा होगा कि ये रनिंग दिख रहा है, और जब तक रनिंग क्लियर नहीं होता है तब तक हम लोग वेट करेंगे। तो देखिए हमारा स्क्रीन सामने पड़ा हुआ है और हम लोग ये देखने वाले हैं क्या रनिंग क्लियर है या नहीं। जो अभी प्रोजेक्ट हमने रन किया था क्या रियली में उसी तरह का दिख रहा है या फिर हमको package name बदलने के बाद इसमें कोई तरह का दिक्कत होगा। अगर कोई तरह का दिक्कत होगा तो ये प्रोजेक्ट जो है रन नहीं करेगा, कहीं ना कहीं इसको एरर शो कर देगा। अगर दिक्कत नहीं है तो ये प्रोजेक्ट रन करके हमारे मोबाइल में शो कर देगा। तो उस चीज़ को हम लोग को यहाँ देखना ज़रूरी है। तो चलिए थोड़ा बहुत करते हैं प्रतीक्षा कि कैसे हम इसको रन चेंज किए नाम, और जब तक हमारा यह प्रोजेक्ट रन नहीं होता है तब तक ये नाम चेंज करने का जो प्रोसेस है सक्सेसफुल नहीं होता है। देखिए हमारा प्रोजेक्ट जो है इंस्टॉल होने वाला है हम हमारा मोबाइल में और लॉन्च होने ही वाला है। थोड़ा वेट कीजिए, लॉन्च हो गया। देखिए पहला लॉन्च ये हो गया। अब हम लोग क्लिक करते हैं यहाँ किसी एक थी पर, मतलब आइटम पर। यहाँ क्लिक किया, ग्रामीण आवास योजना पर क्लिक किया, देखिए खुल गया। और यहाँ जो हमारा जो है बैनर ऐड जो चल रहा है गूगल एडमॉब का, ये भी शो कर दिया। अब जैसे मैं क्लिक करूँगा यहाँ इस बटन पर तो देखिए डायरेक्टली खुल गया हमारा वेब व्यू, और इसमें जो दिखाएगा दिखाएगा, और नीचे देखिए हमारा बैनर चल रहा है, मतलब कि हमारा जो ये प्रोजेक्ट है प्रॉपरली वर्क कर रहा है। और थोड़ा चलते हैं नीचे, कहीं और क्लिक करते हैं बीपीएल लिस्ट पर, देखिए और यहाँ भी बैनर चल रहा है। और इसको जब हम लोग यहाँ क्लिक करते हैं तो यहाँ भी इसका जो वेब व्यू है गवर्नमेंट वेब व्यू वो यहाँ शो कर देगा। इसी तरह हम अपने ऐप में package name change करके हम अपने ऐप को प्ले स्टोर पर पब्लिश कर सकते हैं। तो अगर आपको भी इस तरह का करने का मन है तो आप इस पैकेज को डाउनलोड कर लें। नीचे दिया हुआ लिंक उस पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं कैसे इस पैकेज में हम लोग आइकन को बदलने वाले हैं, आइकन को चेंज करते हैं। अगर आपके पास आइकन चेंज करना नहीं आता है तो आपको नेक्स्ट वीडियो में सीखने को जरूर मिलेगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।